Hey guys, welcome back to my channel with another video. तो यार होप करता हूँ आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो मेरा नाम है गर्वित वर्मा, आप देख रहे हैं Study With Garvit। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यार एक और नई वीडियो लेके आ गया हूँ आप लोगों के लिए। तो कल हुआ था हमारा कितने को, आठ तारीख को, ठीक है, आठ को हुआ था पटवारी का एग्ज़ाम। तो काफ़ी लोगों का एग्ज़ाम अच्छा गया है, कुछ लोगों का अच्छा नहीं गया है, ठीक है। तो वो लोग निराश ना हो, अभी ट्वेंटी टू को फॉरेस्ट गार्ड का आने वाला है, ठीक है। तो उसी की तैयारी हम करते हैं। तो आज का मैं आपके लिए पहला सेट लेके आया हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट। मैंने एक सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है। अब U K P U K P S C का आपने पैटर्न देख लिया, किस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ रहा है, ठीक है। तो हर टाइम वो क्या करता है, अलग अलग क्वेश्चंस चेंज करके देता है। U K triple S C क्या क्या रहता है ना, तो वो एक बार जैसा एग्जाम देता है उसी को डीप डीप करता है, जिस लेवल के एग्जाम होंगे उसमें वही चीज़ें डीप डाल देते हैं। लेकिन UKPSC ऐसा नहीं करता, ठीक है। UKPSC क्या करता है कि एग्जाम पैटर्न को थोड़ा सा चेंज करता है हर साल, हर हर एग्जाम में ना। जैसे पुलिस का हुआ उसमें करंट अफेयर ज़्यादा दिए, तो कल पटवारी में थोड़ा कम डाल दिए, उसमें हिस्ट्री भी थोड़ी पूछी और बाकी जीके जीएस थोड़ा टफ डाल दिया था। तो इस टाइप के पैटर्न रहते हैं इनके। तो उसी हिसाब से हम अलग अलग सारी चीज़ें थोड़ा थोड़ा कवर करेंगे, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आज का, ये जो सेट है ये मैं लेके आया हूँ दो हज़ार ग्यारह में जो जनगणना हुई थी उत्तराखंड में। तो दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना थी उसके अनुसार जो उत्तराखंड के आंकड़े हैं तो उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद कौन सा है, ठीक है। ये काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद पूछा है, तो सबसे छोटा जनपद है चंपावत, ठीक है। सबसे छोटा जनपद चंपावत है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जनपद है चमोली, ठीक है। तो इसको आप ऐसे याद कर लेना, सबसे बड़ा जनपद है चमोली और सबसे छोटा है चंपावत, ठीक है। जिसमें चौ चौ वाले होंगे वो छोटे बड़े क्षेत्रफल में होंगे, ठीक है, चंपावत, ठीक है। जहां पर चमोली आ रहा है, चमोली के साथ चौ वाला ही आएगा चंपावत। दूसरा जैसे जनसंख्या में सबसे बड़ा होता है हरिद्वार, ठीक है। जनसंख्या में क्या है सबसे बड़ा हरिद्वार है, तो हरिद्वार के साथ कौन है सबसे छोटा, रुद्रप्रयाग है, ठीक है। हरिद्वार और रुद्रप्रयाग क्या है, सबसे बड़े और छोटे जिले हैं जनसंख्या में, और उसमें क्षेत्रफल में चमोली और चंपावत, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे। अगला ये देखिए, ये मैंने करा दिया है, सबसे बड़ा हरिद्वार हो गया, सबसे छोटा रुद्रप्रयाग। चौथा क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जनपद कौन सा है। अब दस की वृद्धि मतलब दस सालों में, जैसे जनगणना कितने सालों में होती है, दस दस सालों के अंतराल में होती है, ठीक है। जैसे पहली जनगणना हुई दो हज़ार एक में, फिर हुई थी दो हज़ार ग्यारह में, फिर दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस की आई थिंक नहीं हुई, तो फिर ऐसी दस दस साल के अंतराल में क्या रहता है कि इनका जनगणना रहता है, ठीक है। तो दस की वृद्धि मतलब सबसे ज़्यादा दस की वृद्धि करने वाला जनपद कौन सा है, जो दस सालों में सबसे ज़्यादा वृद्धि करता है, तो वो है हमारा कौन सा, उधम सिंह नगर है, ठीक है। उधम सिंह नगर दस सालों में सबसे ज़्यादा वृद्धि कर रहा है जनसंख्या के हिसाब से। अब बात करें उत्तराखंड के पूरे क्षेत्रफल की, ठीक है। उत्तराखंड का क्षेत्रफल कितना है, तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है, तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर स्क्वायर क्या है इसका क्षेत्रफल है। और जनसंख्या की बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का उत्तराखंड की टोटल जनसंख्या कितनी है, एक सौ एक दशमलव सोलह लाख, ठीक है, एक सौ एक दशमलव सोलह लाख मतलब एक करोड़ एक करोड़ ग्यारह लाख साठ हज़ार के समथिंग, ठीक है, एक करोड़ ग्यारह लाख साठ हज़ार के समथिंग इसकी क्या है जनसंख्या है, ठीक है। तो इसमें देखिए निम्न में से दशकीय वृद्धि दर में देश के सभी राज्यों में उत्तराखंड का स्थान क्या है, मतलब दशकीय वृद्धि करने वाले राज्यों में से जो देश के जितने राज्य हैं उसमें से मतलब इसका कौन सा स्थान है, ठीक है, कौन से नंबर पे ये आता है दशकीय वृद्धि करने में, किस पोजीशन पे है, ठीक है। तो वो कौन सी पोजीशन में, अठारहवें पोजीशन में, ठीक है, अठारहवें नंबर पे है जो दशकीय वृद्धि करता है। कितने जिले, अट्ठाईस, सॉरी अट्ठाईस राज्य हमारे, अट्ठाईस राज्यों में से अठारहवें नंबर पर क्या है, उत्तराखंड है, ठीक है। अगला है न्यूनतम जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है, न्यूनतम जनसंख्या किसकी है, रुद्रप्रयाग की, मैं करा चुका हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक घनत्व वाले जनपदों को जनघनत्व के अनुसार मिलान कीजिए। अब सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किस जनपदों की है ये मिलान करना है, ठीक है। तो देखिए हरिद्वार का जनसंख्या घनत्व कितना है, तो हरिद्वार का जो जनसंख्या घनत्व है वो है हमारा 801, ठीक है, 801 क्या है हरिद्वार का जनसंख्या घनत्व है। और उधम सिंह नगर का कितना है, छः सौ उनपचास है, ठीक है। उसके बाद देहरादून की बात करें तो देहरादून का है पाँच सौ उनपचास। फिर उसके बाद नैनीताल की बात करें तो नैनीताल का है दो सौ पचपन, सॉरी पच्चीस, ठीक है, दो सौ पच्चीस है नैनीताल का। तो इसका सही क्रम क्या होगा, टू, उसके बाद क्या आ रहा है वन टू थ्री वन फोर, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से मिलान करना है। अगला देखेंगे निम्न में से न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कौन सा। अब सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस जनपद का है ये पूछा गया है, ठीक है। तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व किसका है, उत्तरकाशी का है, ठीक है। उत्तरकाशी का क्या है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व है, ठीक है। उत्तरकाशी का जनसंख्या घनत्व कितना है, इकचालीस जनसंख्या घनत्व है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है न्यूनतम जनघनत्व वाले जनपदों में कौन सा युग्म सही है। अब हमें देखना है कि जो ये युग्म दे रखे हैं तो इनके आगे जो नंबर लिखा है वो सही है कि नहीं। जैसे चमोली है, चमोली का जनसंख्या घनत्व कितना है, 49, ये बिल्कुल राइट है, ठीक है। पिथौरागढ़ का जनसंख्या घनत्व 68, ये भी बिल्कुल राइट है। तीसरा है बागेश्वर, बागेश्वर का कितना है, 116 कह रहा है, तो ये भी बिल्कुल राइट है। तो उपयुक्त तो सभी क्या हो जाएंगे इसके राइट ऑप्शन, मतलब डी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। सारे ऑप्शन जितने ऑप्शन दिए हैं ये क्या है, सारे ऑप्शन सही हैं, ठीक है। अब बात करते हैं लिंगानुपात की। अब लिंगानुपात क्या होता है कि मतलब कितने महिलाओं, मतलब पुरुषों में महिलाओं की संख्या कितनी है, ठीक है, कितने पुरुषों में महिलाओं की संख्या कितनी है, ये होता है लिंगानुपात, ठीक है। लिंग का अनुपात करते हैं कि महिलाओं और पुरुषों का लिंगानुपात कितना है। तो अब यहाँ पर पूछ रहा है कि सॉरी ये है सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात किस जनपद का है? तो वो है हमारा अल्मोड़ा का, जो मैं अभी बता रहा था। अल्मोड़ा का है सर्वाधिक लिंगानुपात और इसका लिंगानुपात कितना है? ग्यारह सौ उनचालीस, ठीक है, इलेवन थर्टी नाइन क्या है अल्मोड़ा का लिंगानुपात है, मतलब एक एक हज़ार एक सौ उनचालीस मतलब महिलाएं रहती है एक हज़ार पुरुषों में, ठीक है। एक हज़ार पुरुषों में कितनी महिलाएं हैं? एक हज़ार एक सौ उनचालीस महिलाएं हैं। तो ये इनका जनसंख्या घनत्व क्या है? ज़्यादा है, मतलब महिलाओं की जनसंख्या ज़्यादा है अल्मोड़ा में, ठीक है। एक हज़ार एक सौ उनचालीस महिलाएँ रहती हैं और हज़ार पुरुष रहते हैं, ठीक है, इसका। तो उसके बाद बात करें न्यूनतम लिंगानुपात वाला जनपद। अब सबसे अधिक अल्मोड़ा का है ग्यारह सौ उनचालीस। अब सबसे कम वाले की बात करें तो सबसे कम किसका है? तो सबसे कम होता है लिंगानुपात किस जनपद का, वो है हरिद्वार का, जो मैंने ऊपर बताया था। तो हरिद्वार किसका है? सबसे कम लिंगानुपात वाला जनपद है। अब इसका लिंगानुपात कितना है? आठ सौ अस्सी, केवल आठ सौ अस्सी, मतलब एक हज़ार पुरुषों में केवल कितनी रहती है? आठ सौ अस्सी महिलाएं हरिद्वार में रहती है, ठीक है। तो सर्वाधिक है अल्मोड़ा का ग्यारह सौ उनचालीस, सबसे कम है हरिद्वार का आठ सौ अस्सी, ठीक है। ये चीज़ें याद करने वाली है, ऐसे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से अल्मोड़ा जनपद का लिंगानुपात है, ठीक है। तो अल्मोड़ा जनपद का लिंगानुपात कितना है मैं बता चुका हूँ, ग्यारह सौ उनचालीस, ठीक है। ग्यारह सौ उनचालीस क्या है? अल्मोड़ा जनपद का लिंगानुपात है। अगला है अगला है निम्न में द्वितीय सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद है। अब सबसे अधिक तो अल्मोड़ा का है, सबसे कम किसका होगा? तो सॉरी दूसरे नंबर पर किसका होगा? दूसरे नंबर पर है रुद्रप्रयाग, ठीक है। रुद्रप्रयाग का क्या है? अल्मोड़ा के बाद सर्वाधिक द्वितीय नंबर का लिंगानुपात वाला जनपद है रुद्रप्रयाग, ठीक है। सबसे कम है हरिद्वार का, ठीक है, आठ सौ अस्सी। अगला है लिंगानुपात के अनुसार जनपदों को मिलाइए। अब इसमें जो जनपद दिए हैं चार जनपद, तो इनका मिलान करना है कि किसका लिंगानुपात कितना है। तो हमें सीधे सीधे पता होना चाहिए। रुद्रप्रयाग, उसके बाद आता है अल्मोड़ा के बाद, अल्मोड़ा कितना है? ग्यारह सौ उनचालीस, तो रुद्रप्रयाग इसके बाद सर्वाधिक कितना है? वो है ग्यारह सौ तीन, सॉरी चौदह, कितना है? ग्यारह सौ चौदह। तो रुद्रप्रयाग का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। रुद्रप्रयाग का हो जाएगा ग्यारह सौ बी। फिर उसके बाद किसका आता है? पौड़ी का आता है, ठीक है, पौड़ी का आता है ग्यारह सौ तीन। उसके बाद आता है कौन? बागेश्वर एक हज़ार नब्बे। फिर लास्ट में कौन आता है इसमें? देहरादून, ठीक है, नौ सौ तीन, नौ सौ दो। तो रुद्रप्रयाग का कितना? ग्यारह सौ चौदह, पौड़ी का कितना? ग्यारह सौ तीन, बागेश्वर का कितना? एक हज़ार नब्बे, देहरादून का कितना? नौ सौ दो। तो ये सारी चीज़ें याद कर लेना। इनमें से क्या है? रुद्रप्रयाग सेकंड पे है, पौड़ी थर्ड पे है, बागेश्वर चौथे पे, इस तरीके से है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, दो तीन चार एक करके, दो, ठीक है, दो तीन चार एक, ये सही मिलान है इसका, ठीक है। ऑप्शन ए क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से राज्य न्यूनतम लिंगानुपात वाला जनपद है, ठीक है। इनमें से सबसे कम लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है? ये मैं बता चुका हूँ कौन है, हरिद्वार है, ठीक है। ऑप्शन डी क्या होगा? राइट आंसर होगा। हरिद्वार का लिंगानुपात कितना है? आठ सौ अस्सी, ठीक है। आठ सौ अस्सी महिलाएं प्रति व्यक्ति प्रति पुरुषों में रहती है, ठीक है, हजार पुरुषों में।
अगला अगला क्वेश्चन है, लिंगानुपात की दृष्टि से जनपदानुसार कौन सा युग्म सही है? अब इसमें से दो युग्म दो युग्म तीन युग्म दिए हैं, उसमें से कौन कौन से सही हैं ये बताना है हमें, ठीक है। तो हरिद्वार का कितना? आठ सौ अस्सी बिल्कुल सही है। नैनीताल का कितना? नौ सौ चौंतीस बिल्कुल सही है। उधम सिंह नगर यूएस नगर का कितना? नौ सौ बीस, ये भी क्या है? बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन डी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जनपद कौन सा है? तो सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला, अब आगे साक्षरता की बात, ठीक है। हमने लिंगानुपात कर दिया, जनघनत्व कर दिया, जनसंख्या घनत्व, अब बात करते हैं साक्षरता की। तो पहले तो हम साक्षरता को समझते हैं उत्तराखंड के बारे में, ठीक है। अब पहले देखो देश की कुल साक्षरता कितनी है, ठीक है। हमारे देश की, भारत की साक्षरता कितनी है? 74.04%, ठीक है, चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत क्या है पूरे भारत की साक्षरता है। अब इसमें से सर्वाधिक साक्षरताओं वाले जो जनपद है उनमें से उत्तराखंड का स्थान कौन सा है, ठीक है। तो उत्तराखंड का स्थान आता है सेवनटीन्थ, ठीक है, सत्तरवां स्थान है साक्षरता के आधार पर, ठीक है। साक्षरता के आधार पर सत्तरवें नंबर पर है उत्तराखंड, ठीक है। पूरे देश में सत्तरवें नंबर पर आता है उत्तराखंड। और बात करें उत्तराखंड के साक्षरता दर की, तो उत्तराखंड की कुल साक्षरता है 79.63%, ठीक है। पूरे देश की जितनी साक्षरता है उससे कई अधिक हमारी उत्तराखंड की साक्षरता है, ठीक है। 79.63% क्या है उत्तराखंड की साक्षरता है। अब देखिए उत्तराखंड की साक्षरता तो है 79.63, अब इसमें से भी पुरुष और महिलाएं होंगे, ठीक है। तो पुरुषों की बात करें पहले, तो पुरुषों की साक्षरता कितनी है? तो पुरुषों की जो साक्षरता है, पुरुषों की साक्षरता है 88.33%, ठीक है। 88.33% क्या है पुरुषों की साक्षरता है। और परसेंटेज के हिसाब से देखें तो पूरे देश में इसका नंबर कौन सा है? 13, ठीक है। तेरहवें नंबर पर पुरुषों की साक्षरता में तेरहवें नंबर पर आता है उत्तराखंड। अब बात करें महिलाओं की, ठीक है, महिलाओं की बात करें तो महिलाओं की कुल साक्षरता कितनी है? तो महिलाओं की कुल साक्षरता है उत्तराखंड में सेवेंटी पॉइंट सेवेंटी परसेंट, ठीक है, सेवेंटी पॉइंट सेवन जीरो परसेंट क्या है महिलाओं की साक्षरता है। अगर महिला साक्षरता में उत्तराखंड का स्थान देखें तो वह आता है बीसवां नंबर, ठीक है, ट्वेंटीथ नंबर पर आता है उत्तराखंड महिला साक्षरता में, ठीक है। उसके बाद अगला देखेंगे, अगला है हमारा पुरुष हो गए और महिला भी हो गई, ठीक है। पुरुषों की साक्षरता 88.33, महिलाओं की है 70.70%। पुरुषों के हिसाब से तेरहवें नंबर पे, महिलाओं के हिसाब से बीसवें नंबर पे, और टोटल पूरी साक्षरता के हिसाब से सत्तरवें नंबर पर आता है, ठीक है, सत्तरवें नंबर पर आता है उत्तराखंड, ठीक है। अब अब देखिए पुरुषों की हो गई, महिलाओं की हो गई, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चंस की, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जनपद कौन सा। अब देखिए पुरुषों की साक्षरता हाईएस्ट कितनी है उत्तराखंड में, 88.33% ये टोटल है, ठीक है। अब इन टोटल में से सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है, तो ये होगा हमारा रुद्रप्रयाग, ठीक है। रुद्रप्रयाग की साक्षरता दर कितनी है, सर्वाधिक है, ठीक है, सर्वाधिक है किसकी? रुद्रप्रयाग की। अब रुद्रप्रयाग की बात करें तो रुद्रप्रयाग की टोटल साक्षरता कितनी है पुरुषों की? तो इनकी है साक्षरता 93.90%। मतलब देखिए 93% लोग, मतलब 100 में से 93% पुरुष क्या हैं रुद्रप्रयाग में साक्षर हैं, ठीक है। रुद्रप्रयाग में 93.90% पुरुष क्या हैं, साक्षर हैं और ये सर्वाधिक है। अब बात करें महिलाओं की, तो सर्वाधिक महिलाएं, सॉरी महिलाओं की नहीं, रुद्रप्रयाग में सर्वाधिक है। अब सबसे कम पुरुषों की बात करें, ठीक है, सबसे पहले सबसे कम कहाँ होंगे? सबसे कम पुरुष साक्षरता है हरिद्वार की, ठीक है। हरिद्वार में सबसे अनपढ़ लोग हैं, ठीक है। हरिद्वार की पुरुषों में साक्षरता सबसे कम है, कितनी है? 74.62%, ठीक है। 74.62% क्या है पुरुषों की साक्षरता है हरिद्वार में। अब डिफरेंस देखिए, रुद्रप्रयाग में है 93.90%, ठीक है, 93% इनका है, यहाँ है 74, मतलब समथिंग समथिंग 20% का अंतर है पूरा, ठीक है। 20% कम साक्षर है रुद्रप्रयाग से हरिद्वार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अब निम्न में से कौन सा युग्म सत्य है? अब इनमें से देखिए कौन सा युग्म सत्य है, तो देखिए देहरादून का बोल रहा है कि 84.25% साक्षरता है, ठीक है। तो देहरादून का 84% साक्षरता है, तो क्या है, बिल्कुल सही है। फिर बोल रहा है चमोली, चमोली का 82.65%, ये भी सही है। नैनीताल का बोल रहा है 83.88, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी क्या होगा, राइट आंसर होगा, क्योंकि ये सारे ऑप्शन क्या दिए हैं, बिल्कुल सटीक दिए हैं, बिल्कुल सही दिए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या होगा हमारा, राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से न्यूनतम साक्षरता वाला जनपद कौन सा है? अब इनमें से न्यूनतम जो साक्षरता है तो वो किस जनपद की है? तो न्यूनतम साक्षरता है उधम सिंह नगर की, ठीक है। उधम सिंह नगर में सबसे कम साक्षरता है, ठीक है। न्यूनतम साक्षरता किसकी है? उधम सिंह नगर की है, ठीक है। तो इनमें से क्या होगा, उधम सिंह नगर का, उधम सिंह नगर की साक्षरता सबसे कम होगी। वैसे बात करें तो वैसे तो हरिद्वार की है, ठीक है, यहाँ पर हरिद्वार ऑप्शन में नहीं है, हरिद्वार की साक्षरता है सबसे कम 74.62%, ठीक है। तो यहाँ पर उधम सिंह नगर है तो उधम सिंह नगर की साक्षरता क्या होगी, सबसे कम। आपको सीरियल वाइज भी याद करना है तभी तो पता चलेगा ना, उधम सिंह नगर यहाँ पे है। अगर हमें तो पता है कौन सा है, हरिद्वार है, लेकिन यहाँ हरिद्वार तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा, हम आएगा ही नहीं। अगर सीरियल वाइज याद करेंगे तो पता चलेगा, ठीक है। तो बीसवां क्वेश्चन है, औसत साक्षरता की दृष्टि से राज्य का देश में कौन सा स्थान है? अब ये मैं पहले ही बता चुका हूँ कौन सा स्थान है साक्षरता में, 70वां, पुरुष साक्षरता में 13वां, महिला साक्षरता में 20वां, ठीक है। ये चीजें भी याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है, लिंगानुपात की दृष्टि से राज्य का देश में कौन सा स्थान है? अब साक्षरता की दृष्टि से हो गया 70वां, अब लिंगानुपात से बात करें तो लिंगानुपात की दृष्टि से कौन सा स्थान है, 13वां है, ठीक है, 13वां है लिंगानुपात की दृष्टि से भारत में स्थान।
ठीक है। और बात करें उत्तराखंड की कुल लिंग, उत्तराखंड का जो लिंगानुपात है, कुल लिंगानुपात कितना है उत्तराखंड का, नौ सौ तिरसठ व्यक्ति, ठीक है, नौ सौ तिरसठ महिला प्रति व्यक्ति में, ठीक है, प्रति हजार व्यक्ति में क्या है, नौ सौ तिरसठ महिला। और कल एक क्वेश्चन आया था पटवारी में कि बाल बाल लिंगानुपात कितना है यहाँ, ठीक है, बाल लिंगानुपात है एट नाइन्टी, ठीक है, आठ सौ नब्बे बाल लिंगानुपात है यहाँ। तो देखिए, तो देश में कौन सा स्थान है, तेरहवां स्थान है, तो ये भी क्वेश्चन में आया था कल पटवारी के, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, न्यूनतम पुरुष साक्षरता पाने वाले जनपद कौन से हैं, ठीक है। तो इनमें से क्या है, इनमें से पूछ रहा है कि न्यूनतम साक्षरता वाले जनपद कौन से हैं, तो न्यूनतम साक्षरता किस जनपद की है, तो वो है हमारा किसकी, हरिद्वार की, ठीक है। मैं ऊपर बता चुका हूँ हरिद्वार की है, यहाँ उधम सिंह नगर था तो इसलिए उधम सिंह नगर करा। हरिद्वार की है कितनी, seventy four point sixty two percent, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रुद्रप्रयाग जनपद की पुरुष साक्षरता कितनी है। अब मैंने बताया ना हमारे उत्तराखंड में सबसे अधिक पुरुष साक्षरता कहाँ है, रुद्रप्रयाग में है। अब रुद्रप्रयाग की साक्षरता कितनी है, 93.90%, ठीक है, 93.93% समथिंग समथिंग 94% मान के चल सकते हो, जितना ये केरल की साक्षरता है, ठीक है। केरल की भी ऐसी ninety, ninety four, ninety five percent है पूरे भारत में, ठीक है। तो इस तरीके से अब देखिए न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाले जनपद कौन से हैं। अब सर्वाधिक पुरुष साक्षरता कहाँ है, वो है हमारा रुद्रप्रयाग में। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता कहाँ है, न्यूनतम है हरिद्वार में, ठीक है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता कहाँ है, वो है हरिद्वार में। अब बात करें सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जनपद कौन सा है, सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जनपद कौन सा है, तो सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जनपद कौन सा है, ये आप लोग मेरे को कमेंट में बताना, मैंने यहाँ पर ऑप्शन इंक्लूड नहीं करे हैं। अब महिला साक्षरता वाला जनपद, मैंने पुरुषों की बात कर दी, अब महिला बताना कि सर्वाधिक महिला की साक्षरता किसमें है और सर्वाधिक सबसे कम महिलाओं की साक्षरता किस जनपद में है, ये आप लोग मेरे को बताना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 25, निम्न में से न्यूनतम महिला साक्षरता किस जनपद की है। अब यहीं पर आ गया <laughs> न्यूनतम में से महिला साक्षरता, यहाँ पर भी था सर्वाधिक, हाँ सर्वाधिक, ठीक है। चलो मैं न्यूनतम में बता देता हूँ, सर्वाधिक आप लोग बताना। सर्वाधिक साक्षरता कहाँ है ये आप बताना। न्यूनतम है, न्यूनतम किस जनपद में है, न्यूनतम तो है आपका उत्तरकाशी में, ठीक है, न्यूनतम है उत्तरकाशी में, लेकिन सर्वाधिक कहाँ है ये आप लोग बताना मेरे को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा 26, महिला साक्षरता की दृष्टि से देश देश में कौन सा स्थान है। अब ठीक है, ये मैं पहले ही बता दिया है, महिलाओं की साक्षरता के हिसाब से 20वां स्थान है, ठीक है, 20वां स्थान है। पुरुषों की साक्षरता के हिसाब से 13वां स्थान है, ठीक है। और पूरे उस उसके उससे पूरे उससे सत्रहवां स्थान है, ठीक है, पूरे मतलब साक्षरता से सत्रहवें स्थान पर है उत्तराखंड। अगला है नगरीकरण की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में सभी राज्यों में कौन सा स्थान है। नगरीकरण, अब जो नगरीकरण होता है, नगरीकरण की दृष्टि से उत्तराखंड का देश के सभी राज्यों में कौन सा स्थान है, तो देश के सभी राज्यों में देश देश के सभी राज्यों में स्थान होगा बीसवां स्थान, ठीक है, बीसवां स्थान है सभी राज्यों में।
अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जनपद है। अब मैंने बताया ना लिंगानुपात कितना है शिशुओं का, 890 है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात किस जनपद में है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात है हमारा अल्मोड़ा जनपद में, ठीक है। अल्मोड़ा जनपद में क्या है, सर्वाधिक लिंगानुपात है। और वैसे ही बात करें तो अल्मोड़ा की लिंग, अल्मोड़ा का लिंगानुपात वैसे भी सबसे ज़्यादा है, ठीक है। ग्यारह सौ कितना है, ग्यारह सौ उनचालीस है, ठीक है। इलेवन थर्टी नाइन क्या है, सर्वाधिक लिंगानुपात है अल्मोड़ा का। सबसे कम किसका था, हरिद्वार का था, आठ सौ अस्सी, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है हमारा न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जनपद। सर्वाधिक तो हो गया अल्मोड़ा में, तो न्यूनतम किस में है? तो न्यूनतम है हमारा पिथौरागढ़ में, ठीक है। पिथौरागढ़ में क्या है, सबसे कम लिंगानुपात वाले वाला जिला है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जनपद। अब सबसे अधिक नगर वाले जन जनसंख्या किस नगर में रहती है, मतलब सबसे अधिक जनसंख्या किस नगर में रहती है, ठीक है। तो नगर वाली जनसंख्या सबसे अधिक किस जनपद में है, तो ये होगी हमारे किस में, देहरादून में, ठीक है। क्योंकि देहरादून क्या है, ज़्यादातर मतलब पहाड़ी इलाके से ज़्यादा वहाँ नगरीय जनसंख्या ज़्यादा रहती है वहाँ, ठीक है। नगरीय जनसंख्या वहाँ ज़्यादा रहती है, मतलब नगर ज़्यादा है वहाँ, शहरी जनसंख्या वहाँ अधिक है, तो देहरादून होगा। सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला जनपद है, ठीक है। तो सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला जनपद कौन सा होगा, बागेश्वर होगा, ठीक है। ये सबसे ज्यादा पहाड़ी इलाकों में आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वाधिक अनुसूचित जाति एससी जनसंख्या वाला जनपद। अब आगे हम जाति जनजाति पे, ठीक है, जाति जनजाति की बात करें तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, सॉरी शेड्यूल्ड कास्ट की बात कर रहे हैं एससी की। तो एससी की बात हो रही है तो एससी में देखिए, एससी में बोला जा रहा है कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जनपद कौन सा है। अब इनकी वो जनसंख्या पूछ रहे हैं कि सर्वाधिक एससी वाले लोग कहाँ रहते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ रहते हैं, हरिद्वार में रहते हैं। एससी एससी जो जाति है, अनुसूचित जाति है, सर्वाधिक कहाँ रहती है, हरिद्वार में रहती है, ठीक है। तो इसका बी राइट आंसर होगा। और न्यूनतम अनुसूचित जाति किस जन, जनपद में रहती है, तो सबसे अधिक तो रहती है हरिद्वार में, और सबसे कम कहाँ रहती है, सबसे कम रहती है चंपावत में, ठीक है। सर्वाधिक रहती है हरिद्वार में, सबसे कम रहती है चंपावत में। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जनपद। अब ये तो जनसंख्या की दृष्टि से था, अब परसेंटेज की दृष्टि से पूछ रहे हैं, तो परसेंटेज की दृष्टि से सबसे अधिक जनसंख्या कहाँ की है, बागेश्वर की है, ठीक है। तो और सबसे कम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा होगा, तो इसका होगा देहरादून, ठीक है। तो सबसे कम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जनपद है देहरादून, ठीक है। देहरादून में सबसे कम प्रतिशत रहती है, मतलब अनुसूचित जाति, ठीक है, सबसे कम प्रतिशत यहाँ रहती है देहरादून में। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित ज, अनुसूचित जनजाति एसटी। अब एसटी की बात कर रहे हैं शेड्यूल्ड ट्राइब की, ठीक है। तो अनुसूचित जनजाति की संख्या वाला जनपद है, तो सबसे अधिक जनसंख्या किस क्षेत्र में रहती है, तो वो रहती है उधम सिंह नगर में, ठीक है। उधम सिंह नगर में क्या रहते हैं, सबसे ज़्यादा एसटी वाले लोग रहते हैं, ठीक है, एसटी रहते हैं, जिनमें एक उनका समुदाय है थारू। तो ये थारू लोग कहाँ रहते हैं सबसे ज़्यादा, उधम सिंह नगर में, ठीक है।
थारू की जनसंख्या लगभग दो लाख इक्यानवे हज़ार के समथिंग है, ठीक है। दो लाख इक्यानवे हज़ार मतलब तीन लाख के समथिंग थारू लोग रहते हैं और उसमें से सबसे अधिक कहाँ रहते हैं? उधम सिंह नगर में। अगला है न्यूनतम अनुसूचित जनजाति, मतलब एसटी की सबसे कम जनसंख्या कहाँ रहती है? तो एसटी की जो सबसे कम जनसंख्या रहती है वो रहती है हमारा रुद्रप्रयाग में, ठीक है। रुद्रप्रयाग में सबसे कम रहती है। अब बात करें सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला प्रदेश, अब एसटी की जो परसेंटेज है, एसटी की परसेंटेज वाला जनपद कौन सा है? तो एसटी की परसेंटेज वाला जनपद है उधम सिंह नगर है, ठीक है। यहाँ सर्वाधिक जनसंख्या भी रहती है और सबसे ज़्यादा परसेंटेज भी रहता है। और सबसे कम एसटी जनसंख्या प्रतिशत वाला जनपद, अब सबसे अधिक परसेंटेज था उधम सिंह नगर का, और तो सबसे कम किसका होगा? वो होगा टिहरी गढ़वाल का, ठीक है। टिहरी में सबसे कम प्रतिशत जनसंख्या रहती है एसटी की। अगला क्वेश्चन है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति साक्षरता किस जनपद में पाई जाती है, ठीक है। तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति साक्षरता, अनुसूचित जनजाति मतलब अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी की बात हो रही है, ठीक है। अनुसूचित जाति होता है एससी, अनुसूचित जनजाति होता है एसटी। तो एसटी की बात हो रही है तो एसटी की साक्षरता पूछा जा रहा है, तो किस जनपद में है सर्वाधिक ये पूछा जा रहा है, तो सर्वाधिक है रुद्रप्रयाग में, ठीक है। रुद्रप्रयाग में सबसे कम लोग रहते हैं एसटी के, बट जितने रहते हैं वो सबसे अधिक पढ़े लिखे भी हैं, ठीक है। तो इकचालीस का राइट आंसर हो जाएगा रुद्रप्रयाग में। और दूसरा क्वेश्चन पूछा जा रहा है सबसे कम एसटी साक्षरता किस जनपद में है, ठीक है। तो सबसे कम एसटी जनसंख्या साक्षरता किस जनपद में है? तो वो है हरिद्वार में, ठीक है। हरिद्वार में सबसे कम पढ़े लिखे रहते हैं एसटी वाले, ठीक है। तो अब बात करें अनुसूचित जनजाति के पुरुष और महिलाओं की साक्षरता के बारे में। पहले तो कुल साक्षरता देखते हैं इनकी, ठीक है। तो एसटी की जो कुल साक्षरता है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एसटी, एसटी की कुल साक्षरता कितनी है? तो वो है हमारा seventy three point nine zero percent, ठीक है। Seventy three point nine zero percent इतना इनका कुल साक्षरता है। अब बात करें पुरुषों की, ठीक है, तो पुरुषों की साक्षरता कितनी है? तो पुरुषों की जो साक्षरता है वो है eighty three point eight zero percent, ठीक है, eighty three point eight zero percent पुरुष हैं। और महिलाओं की बात करें तो महिला हैं sixty two point five zero percent. अब देखिए कितना डिफरेंस है, 82% पुरुष हैं लेकिन महिलाएं सिर्फ 62 हैं। इससे ये पता चलता है कि उत्तराखंड में अभी भी क्या है, लैंगिक असमानता है। लैंगिक असमानता मतलब लिंग में असमानता है, मतलब कि पुरुष ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और महिलाएं कम, मतलब अभी भी लैंगिक असमानता देखी जाती है उत्तराखंड में। तो देखिए पुरुषों की साक्षरता कितनी दिख रही है हमें, पुरुषों की साक्षरता दिख रही है 83 और महिलाओं की दिख रही है 62, मतलब लगभग 20 का अंतर है, ठीक है, 20 से ज़्यादा का अंतर है। एससी की बात करें तो एससी की जो साक्षरता है वो एसटी से थोड़ी सी ज़्यादा है, मतलब ठीक है। तो एसटी की थी 73.90, एसटी की है, एससी की है 74.40, ठीक है, 74.40। अब इसमें से भी पुरुषों की बात करें तो पुरुष कितनी साक्षर, पुरुषों की बात करें तो पुरुषों की साक्षरता कितनी है, तो पुरुषों की साक्षरता है कितनी, पुरुषों की साक्षरता हो जाएगी हमारी eighty three sorry eighty four point three zero. उनका था एस टी, एस टी का था eighty three point eight zero और यहाँ पर पुरुषों का है eighty four point three zero, मतलब थोड़ा सा डिफरेंट है एस टी और एस सी के पुरुषों में, ठीक है। एस एस टी के पुरुष हैं एट्टी थ्री परसेंट और एस सी के हैं एट्टी फोर परसेंट, एक परसेंट का अंतर है, ठीक है। अब महिलाओं की बात करें तो महिलाओं की जो साक्षरता है, तो महिलाओं की साक्षरता कितनी है, पुरुषों की तो होगी eighty three, eighty four point three zero percent और महिलाओं की साक्षरता कितनी है sixty four point one zero percent. अब यहाँ पर भी देखिए पूरे बीस परसेंट का यहाँ पर भी अंतर है, मतलब हर जाति जनजाति में क्या है, महिलाओं और पुरुषों में काफ़ी लैंगिक असमानता है, ठीक है, बीस बीस परसेंटेज का अंतर है। तो ये थे कुछ जो भी उत्तराखंड की जाति जनजाति थी उनका जो भी हमने बताया साक्षरता दर, तो इस प्रकार से थी। आपको अब पता चल गया होगा पुरुषों की साक्षरता और महिलाओं की साक्षरता कितनी है, ठीक है। तो सीधे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, उत्तराखंड विधानसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है। तो उत्तराखंड जो विधानसभा है इसमें आरक्षित जो सीट है, पहली बात करें तो उत्तराखंड में विधानसभा की कितनी सीटें हैं, सत्तर सीटें हैं। अब इन सत्तर सीटों में से विधानसभा में आरक्षित सीट कितने हैं, मतलब एस सी एस टी के लिए आरक्षित जो सीटें हैं जाति जनजाति के लिए वो कितनी सीटें हैं, तो वो है हमारा पंद्रह सीटें हैं, ठीक है। पंद्रह में से तेरह हैं एससी के लिए और दो सीटें हैं एसटी के लिए, ठीक है। तेरह सीट किसके लिए, एससी के लिए, और दो सीट किसके लिए, एसटी के लिए। अब एसटी की जो सीट है दो ही सीट हैं, तो एक है देहरादून में चकराता, दूसरा आता है उधम सिंह नगर में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप याद रख लेना, कभी कभी पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एससी के लिए कितनी सीटें आरक्षित है, ये मैं बता चुका हूँ पंद्रह, और अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी है, दो। ये सब मैं क्लियर कर दिया हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे सीधे सैंतालीस, सर्वाधिक विधानसभा सीटें निम्न में से किस जनपद में हैं। अब सर्वाधिक विधानसभा सीटें पूछ दिया है तो सर्वाधिक विधानसभा सीटें जो हैं वो कहाँ हैं, हरिद्वार में है, और कितनी है ये आप मेरे को कमेंट में बताना है, ठीक है। सर्वाधिक है हरिद्वार में, कितनी सीटें हैं ये मेरे को जरूर बताना। देहरादून जनपद में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देहरादून जो जनपद है उसमें कुल कितनी विधानसभा की सीटें हैं, तो कुल विधानसभा की सीटें हैं देहरादून में कितनी, दस सीटें हैं, ठीक है, दस सीटें हैं विधानसभा की। और बात करें हमारे डिस्ट्रिक्ट पिथौरागढ़ की, तो पिथौरागढ़ में पाँच सीटें हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए उनचास, दो दो विधानसभा सीट वाले जनपद कौन कौन से हैं, ठीक है, जिनमें दो दो विधानसभा सीटें हैं वो जनपद कौन से हैं, तो ये हो जाएंगे उपयुक्त सभी, क्योंकि चंपावत, बागेश्वर और रुद्रप्रयाग छोटे जिले हैं, इनमें क्या है, दो दो विधानसभा सीटें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से सर्वाधिक विकास खंडों वाला जनपद कौन सा है। अब विकास खंडों की बात हो रही है, ब्लॉकों की बात हो रही है, तो सर्वाधिक ब्लॉक कहाँ है, पौड़ी में है। कितने, पंद्रह ब्लॉक हैं पूरे, ठीक है, पंद्रह ब्लॉक है पौड़ी में। सर्वाधिक तहसील की बात करें तो तेरह तहसील कहाँ है, पिथौरागढ़ में है, ठीक है। सर्वाधिक तहसील है पिथौरागढ़ में तेरह, सर्वाधिक ब्लॉक है पौड़ी में पंद्रह, ठीक है। और बात करें अगला क्वेश्चन है, पणाखेत एवं नोनी डांडा ब्लॉक किस जनपद में है, ठीक है। जो पणाखेत है, ठीक है, पणाखेत है और नोनी नोनी डांडा है, पणाखेत और नोनी डांडा जो ब्लॉक पड़ते हैं वो किस जनपद में पड़ते हैं, तो ये पड़ते हैं हमारे पौड़ी में, ठीक है, पौड़ी में पड़ते हैं। पंद्रह ब्लॉकों में से दो ब्लॉक ये भी हैं, पणाखेत और नोनी डांडा। अगला आएगा हमारा अगला क्वेश्चन, निम्न में से न्यूनतम ब्लॉक वाले जनपद कौन से हैं, ठीक है। तो निम्न में से न्यूनतम ब्लॉक वाले जनपद कौन कौन से हैं ये मैं आपको ऊपर बता ही चुका हूँ, ठीक है, कौन कौन से, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर। तो ये थी आज की कुछ एक mini marathon video with extra fact. सारे क्वेश्चन मैंने सारे डाउट जनगणना से सारे डाउट क्लियर कर दिया आपके। अगर आप लोगों ने पूरी वीडियो देखी तो अच्छे से आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो जहां पर समझ नहीं आता है वीडियो को पॉज करके दोबारा देख लिया करो, और जो भी गलतियां होती है उसको कमेंट में एक मतलब सटीक तौर पे बताया करो, ठीक है। ये गुस्सा उत्साह करके या फिर गाली वाली देके इस तरीके से थोड़ा मतलब डिमोटिवेशन आ जाता है, मतलब ऐसा अगर आप इस तरीके से बोलते हैं कि यार ये है वह तेरे को आता नहीं तो तू पढ़ा रहा है ये वो, अगर इस तरीके से आप लोग बोलोगे तो थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाता है आदमी। गलतियाँ सबसे होती है, एक दो गलतियाँ जो बोलने में मुँह से निकल जाती है तो उनको आप बता सकते हैं कॉमेंट में, ठीक है। तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट जिसमें मैंने आपको फिफ्टी प्लस क्वेश्चन कर दिए हैं, ठीक है। अब हम कल को पढ़ेंगे एक और मतलब इंपॉर्टेंट सेट के साथ जिसमें हम योजनाओं की बात करेंगे उत्तराखंड में, ठीक है। जो भी प्रमुख सरकारी और गैर सरकारी योजनाएं आई थी वो किस तरीके की थी, कौन कौन सी थी, क्योंकि इससे भी काफ़ी जो उत्तराखंड सांस्कृतिक है, संस्कृति से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो इससे भी हम कल करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.